Chandigarh में कोरोना ने अपना कहर बरपाना शुरू कर दिया है। महज चौबीस घंटे के भीतर बाईस नए मामले सामने आने से Chandigarh प्रशासन और Chandigarh वासियों की चिंता बढ़ चुकी है। आज सुबह सात मामले बापूधाम कॉलोनी से सामने आए हैं, वहीं एक मामला सेक्टर अठतीस से सामने आया है। अगर हम बापूधाम कॉलोनी की बात करें तो ये Chandigarh का हॉटस्पॉट बन गया है, क्योंकि यहाँ से कुल बाईस मामले अभी तक सामने आए हैं। और Chandigarh प्रशासन की अगर बात करें तो उनकी तरफ से जो गाइडलाइंस है उसे ठीक तरीके से फॉलो नहीं किया जा रहा है, क्योंकि जो कॉलोनी एरियाज हैं वहां पर लोग एक घर में दस से पंद्रह लोग रहते हैं और वहां पर सोशल डिस्टेंसिंग जैसी कोई बात नजर नहीं आ रही है। ऐसे में Chandigarh प्रशासन को देखना होगा कि जो स्क्रीनिंग सभी की की जा रही है, जिन लोगों को क्वारंटाइन किया गया है उनकी थर्मल स्क्रीनिंग की जाए, ताकि जो ये आंकड़े लगातार बढ़ते जा रहे हैं उसे नियंत्रित किया जा सके। क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी Chandigarh में जो मरीजों का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है उसको लेकर अपनी चिंता जाहिर कर चुके हैं। कैमरामैन शरद के साथ Swaraj Express के लिए Chandigarh से ईशा ठाकुर।